दोस्तों, नया हिट एंड रन कानून लागू हो गया है और बहुत सारे ट्रांसपोर्टर्स हड़ताल पर हैं। वो क्या तर्क दे रहे हैं, क्या रीजंस दे रहे हैं और ये नया हिट एंड रन कानून क्या है, क्या बदलाव किए गए हैं पुराने कानून से, इस पर बात करेंगे। तो नए हिट एंड रन कानून के विरोध में देश भर के ट्रक और बस ड्राइवर हड़ताल पर हैं। कई शहरों में चक्का जाम और प्रदर्शन हो रहा है। लोगों को आवाजाही में मुश्किल भी हो रही है। सामानों की सप्लाई का संकट भी पैदा हो रहा है। नए हिट एंड रन कानून के विरोध में बस और ट्रक ड्राइवरों की बेमियादी हड़ताल लगातार जारी है। सोमवार से ट्रक और बस ड्राइवर मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, हरियाणा, पंजाब समेत कई राज्यों में हड़ताल पर हैं। मध्य प्रदेश के भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर समेत कई और शहरों में भी बसें नहीं चली। छत्तीसगढ़ के बिलासपुर में ट्रक ड्राइवरों ने टायरों में आग तक लगा। All India motor transport Congress ने हिट एंड रन कानून को सख्त बनाने का विरोध किया है। उन्हीं के आह्वान पर चक्का जाम और हड़तालें शुरू हुई हैं। तो चलिए अब बात करते हैं कि ये कानून क्या है। हादसे के बाद सूचना ना देने और भाग जाने पर 10 साल तक की सजा और 7 लाख रुपए जुर्माना देना होगा। पहले आईपीसी की धारा 304 ए के तहत दो साल तक की सजा मिलती थी और पहले लापरवाही से मौत का मामला माना जाता था। पहले हादसा होने पर ड्राइवरों के खिलाफ धारा दो सौ उनासी के तहत यानी लापरवाही से वाहन चलाने और धारा 304 ए यानी लापरवाही से मौत और 338 जान जोखिम में डालने का केस दर्ज होता था। लेकिन नए कानून में धारा 104 दो के तहत केस दर्ज होगा और पुलिस या जज को सूचित ना करने पर 10 साल की कैद के साथ जुर्माना भी देना होगा। तो ट्रांसपोर्टरों ने क्या तर्क दिए हैं इस कानून के विरोध में? उनका जो मेन मेन जो बात उन्होंने कही है वो ये है। उनका कहना है कि कोई जानबूझकर हादसे नहीं करता है, कोहरे की वजह से हादसा हो तब भी कड़ी सज़ा मिल रही है, हादसे के बाद डर की वजह से भाग जाते हैं, स्थानीय लोगों के डर की वजह से भी भाग जाते हैं और लंबी प्रक्रिया है कानून की, उसके रास्ते से भी घबराते हैं। तो ये कुछ उनके तर्क हैं, तो इनके बारे में चलो डिटेल से बात करते हैं। ट्रक ड्राइवरों की हड़ताल का असर अब जो दिखने लगा है वो है पेट्रोल और डीजल की कमी भी हो रही है। हड़ताल के कारण देश के कई शहरों में पेट्रोल और डीजल की कमी हो गई है। पेट्रोल पंपों के बाहर पेट्रोल लेने के लिए लोगों की लंबी लाइन लगी हुई है। इसकी वजह से लोगों की परेशानी बढ़ गई है। मध्य प्रदेश के इंदौर में भी ट्रक ड्राइवरों की हड़ताल की वजह से कई जगहों पर पेट्रोल और डीजल की कमी हो गई है। पेट्रोल लेने के लिए लोगों को लंबी कतारों में खड़ा होना पड़ रहा है। इसकी वजह से लोग काफ़ी परेशान हैं।
और जैसे कि और भी जगहों से ड्राइवरों की क्या क्या रिस्पॉन्स हैं क्या क्या प्रतिक्रिया हैं, उसके बारे में बात करेंगे। दिल्ली के गाजीपुर की बात करें तो यहाँ पर भी ड्राइवर का नए कानून का विरोध कर रहे हैं। उनका कहना है कि ड्राइवरों के नज़रिए से कुछ भी कभी सोचा नहीं जाता। उनका ये कहना है कि अगर दुर्घटना के बाद वो भागें तो नया कानून उन्हें मार देगा और अगर वहीं रुकें तो पब्लिक उन्हें मार देगी। उन्होंने कहा कि ये काला कानून है क्योंकि अगर हम सड़क दुर्घटना के बाद भागे तो सरकार का कानून हमें मार देगा और अगर हम दुर्घटना स्थल पर रुक गए तो पब्लिक हमें मार देगी। उनका कहना है कि उन्होंने ज़िंदगी भर गाड़ी ही चलाई है और उन्हें कुछ आता नहीं तो अब वो क्या करें? उनका कहना है कि हम सड़क दुर्घटना के बाद वहाँ से भागकर पुलिस के पास चले जाएँ तो हमें इस कानून में ना डालें। ड्राइवर के लिए कभी भी कोई प्रावधान नहीं बनाया गया है। क्यों ड्राइवर के लिए नहीं सोचा जाता? क्यों सरकार ड्राइवर के हित के लिए कुछ नहीं करती है? इस कानून से फांसी लगाने की नौबत आ गई है। ये कहना है दिल्ली के ड्राइवरों का। अब ड्राइवर सात लाख कहाँ से लाएगा? ड्राइवर जब भी एक्सीडेंट करता है तो सीधे थाने ही जाता है, वो कभी घर नहीं जाता, उसमें भी ड्राइवर ही पिसता है। ड्राइवर कभी भी जानबूझकर किसी को नहीं मारता है। हर किसी को बचा के ही चलता है, लेकिन हमेशा इल्ज़ाम बड़ी गाड़ी वाले पर ही आता है। ये सारी बातें दिल्ली के गाजीपुर इलाके के ड्राइवर्स की ज़ुबान से आ रही हैं। अब उत्तराखंड में क्या चल रहा है इस कानून को लेकर, उसके बारे में ही बात करेंगे। उत्तराखंड में भी हिट एंड रन केस के नए प्रावधान को लेकर ट्रक यूनियन वाले हड़ताल पर हैं और उनकी मांग है कि इस कानून को केंद्र और ट्रक यूनियन और ड्राइवरों का कहना है कि जब तक कानून वापस नहीं लिया जाता, तब तक हड़ताल रहेगी। ड्राइवरों का कहना है कि हमारी तनख्वाह आठ हज़ार या दस हज़ार है तो ऐसे में वो पाँच या दस लाख कहाँ से लाएँगे? तो दोस्तों, आपका इस कानून पर क्या कहना है? कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइए। धन्यवाद।